आज हम बनाएंगे मिक्स वेज की सूखी सब्जी। ये सब्जी बनाने में बहुत ही सिंपल है, आप इसे अपने डेली की सब्जी में शामिल कर सकते हो, लेकिन खाने में ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसे लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। मिक्स वेज बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा कप से थोड़ा सा कम ताज़ा मटर लिए हैं, साथ ही एक आलू लिया हुआ है। आलू को मैंने काट कर पानी में रख दिया था ताकि ये काले ना हो। एक गाजर ली है। सब्जियों को आप अपने पसंद के हिसाब से काट सकते हो। साथ ही 8 से 10 मैंने बीन्स को काट कर रखा हुआ है। एक कप के करीब मैंने यहाँ पत्ता गोभी ली है और एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा ये फूल गोभी ली है। इन्हें मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में ही काटा है ताकि ये फटाफट से पक जाए। और एक शिमला मिर्च ली है। सब्जियां आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी ले सकते हो। और अब हम कढ़ाई में 3 से 4 टेबलस्पून तेल डाल देंगे। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें 1 चम्मच जीरा डाल दीजिए। इस सब्जी में कोई खड़े मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल और स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार होती है। आधा चम्मच मैंने बारीक वाली राई डाल दी है और 1/4 चम्मच के करीब हींग डाल दिया है। तो पहले हम जीरा और राई को अच्छे से चटका लेते हैं। आप चाहें तो इसमें मोटी वाली राई भी डाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। और अब हमने यहाँ एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है। 2-3 हरी मिर्च को बारीक काट कर लिया हुआ है। यदि आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो लहसुन प्याज को स्किप कर दीजिएगा। अब लहसुन और हरी मिर्च को 30 से 40 सेकेंड के लिए फ्राई कर लीजिए। बाकी ये प्याज के साथ भी फ्राई होते रहेंगे। अब हमने यहाँ एक प्याज को बारीक काट कर लिया है। प्याज को भी 2-3 मिनट के लिए फ्राई कर लीजिए या जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। और ये लीजिए, प्याज को भी हमने 2-3 मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। हल्के से प्याज सॉफ्ट हो गए हैं और बाकी ये सब्जियों के साथ भी सॉफ्ट होते रहेंगे। अब हम सबसे पहले इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर मिक्स करेंगे। हल्दी पाउडर इस समय डाल देंगे तो सब्जी का कलर बहुत ही सुंदर आएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हल्दी अच्छे से मिक्स हो गई है। और अब हम इसमें सबसे पहले आलू, बीन्स और मटर डालेंगे, क्योंकि ये सब्जियां पकने में थोड़ा सा टाइम लेती है। तो इन सब्जियों को डालने के बाद पहले अच्छे से इन्हें 30-40 सेकेंड के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए पका लीजिए। हमने सब्जियों को 30-40 सेकेंड के लिए भुना और अब गैस का फ्लेम लो कर दीजिए और इसे ढककर 3 से 4 मिनट के लिए पकाइए। बीच में चला दीजिएगा क्योंकि अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है तो तले में सब्जी लग सकती है।
हमने सब्जी को लगभग तीन मिनट के लिए पका लिया है और सब्जी एकदम हल्की सी सॉफ्ट हुई है। तो अब हम इसमें बाकी की सब्जियां डाल देंगे। तो हम इसमें बची हुई गाजर, गोभी, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं। सब्जियां आप अपने पसंद की कोई भी ले सकते हो इसमें। और अब हम सब्जियों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए, सब्जियों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला है। यहाँ हम लगभग एक से सवा चम्मच नमक डाल रहे हैं। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें डाल दीजिएगा। और नमक डालने के बाद सब्जियाँ बहुत ही जल्दी पक जाएंगी। अच्छे से नमक को मिक्स कर लीजिए। नमक अच्छे से मिक्स हो गया है और अब हम सब्जियों को ढक कर लगभग आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे या जब तक सब्जियां अच्छे से ना पक जाएं। बीच-बीच में हमें इसे ज़रूर चला देना है। अभी हमें सब्जियों को पकाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हुए हैं। ये देखिए, नमक डालने के बाद पानी छोड़ने लगती हैं सब्जियां, तो सब्जियां तले में नहीं लगती हैं। तो हम इसे चला देते हैं और फिर से इसे ढककर पकाएंगे। अभी हमें सब्जियों को पकाते हुए लगभग आठ से नौ मिनट हो गए हैं और सब्जियां अच्छे से पक गई हैं। तो अब हम इसमें बाकी के मसाले डाल देंगे। मसालों में हमने यहाँ लगभग एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है। मसालों की क्वांटिटी आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। एक चम्मच भर के मैंने यहाँ धनिया पाउडर लिया है। एक चम्मच किचन किंग मसाला लिया है। किचन किंग मसाला डालने से ये सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। और यहाँ हमने एक छोटा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी ली है और लगभग एक छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है। फ्रेंड्स, हमने जो इसमें किचन किंग मसाला डाला है, आप उसकी जगह गरम मसाला या सब्जी मसाला या मैगी मसाला भी डाल सकते हो, उनसे भी ये सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। अब हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और बस अब हम सब्जी को ढककर दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर और पका लेंगे ताकि मसाले भी अच्छे से पक जाएंगे। और ये लीजिए, हमने सब्जी को तीन मिनट के लिए पका लिया है और ये हमारी बहुत ही टेस्टी मिक्स वेज की सूखी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, आप इसे बनाकर देखिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। मैं इसे वीक में एक बार ज़रूर बनाती हूँ और ये सबको बहुत पसंद आती है। और सब्जियाँ भी हमारी बहुत बढ़िया से सॉफ्ट हो गई हैं, ये देखिए। और इसी तरह मैं आलू भी दिखा देती हूँ आपको, बहुत अच्छा सा सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। जो हरा धनिया है उसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है इस सब्जी में।
और ये लीजिए, हमारी मिक्स वेज बनकर तैयार हो चुकी है। इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए, पूरी पराठे किसी के भी साथ सर्व कीजिए। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।